अनुभवी माता पिता की अपने बेटों और बेटियों को 20 नसीहतें। दो साल से बड़े बच्चों के सामने अपने कपड़े ना बदलें। कभी भी अपने बेटे या बेटी को मजाक में किसी की पत्नी या पति कहकर संबोधित ना करें। अपने बेटे या बेटी को चेतावनी दें कि वह किसी की गोद में न बैठे हैं, चाहे वह कोई भी हो। अपने बच्चों को किसी के घर पर अकेले ना जाने दें। जब भी बच्चे अपने दोस्त के साथ बाहर जाते हैं तो पता करें कि वह किस तरह के खेल खेलते हैं। समय समय पर अपने बच्चों की ब्राउजिंग हिस्ट्री चेक करें कि उन्होंने गूगल पर क्या सर्च किया है। अपनी प्रत्येक संतान को कम से कम दो फोन नंबर याद होने चाहिए और आपको भी। परिवार के साथ मिल बैठकर भोजन करने का प्रयास करें और भोजन करते समय मोबाइल फोन, टीवी बंद कर लें। अपनी संतानों को बॉलीवुड की कचरा फिल्में से बचाएं और प्रेरणादायक फिल्में दिखाएं। जंक फूड और फास्ट फूड से बचें। कोई भी नशा ना करें। यदि आप नशा करते हैं तो अपने बच्चों के सामने कोई भी नशा कतई न करें। अपने घर पर एक हथियार अवश्य रखें और उसे चलाने का निरंतर हवा में अकेले प्रयास करते रहें ताकि विपत्ति के समय प्रयोग कर सकें, जैसी लाठी, हॉकी, गुप्ती, तलवार आदि। जब भी परिवार व समाज के किसी कार्यक्रम में जाएंगे तो अपनी संतानों को भी ले जाएं। इससे उनका मानसिक विकास सशक्त होगा। प्रातःकाल पांच तीस बजे उठ जाएं और रात्रि को दस बजे तक सोने का नियम बनाएं। सोने से पहले आधा गिलास गुनगुना पानी अवश्य पिएं। इससे हार्ट अटैक की संभावना घटती है। बेटियों का विवाह 21 से 25वें वर्ष तक और बेटों का विवाह 25 से 29वें वर्ष की आयु तक हर स्थिति में हो जाना चाहिए। फ्लैट न लेकर जमीन खरीदें और उस पर अपना घर बनाएं, वरना आपकी संतानों का भविष्य पिंजरे के पंछी की तरह हो जाएगा। नई युवा पीढ़ी को कम से कम दो संतानों को जन्म देने के लिए प्रेरित करें। गांव से नाता जोड़कर रखें और गांव की पैतृक संपत्ति और वहां के लोगों से नाता जोड़कर रखें। होली, दीपावली, विजयादशमी, नवरात्रि, मकर संक्रांति, जन्माष्टमी, रामनवमी आदि जितने भी हैं, उन्हें ऑफिस कार्य से छुट्टी लेकर पूरे परिवार के साथ मनाएं। यदि आपकी कोई एक संतान पढ़ाई में असक्षम है तो उसको कोई भी हुनर का ज्ञान जरूर दें। इंसान को सिर्फ दो चीज ही कामयाब बनाती है, एक अच्छी किस्मत और दूसरी कड़ी मेहनत। अच्छी किस्मत सबकी नहीं होती और कड़ी मेहनत सबसे नहीं होती। कुछ लोग वीडियो को इग्नोर कर देते हैं और अपने जीवन से जुड़ी बेहतरीन जानकारियां छोड़ देते हैं। आपसे मेरी प्रार्थना है, मेरा मनोबल बढ़ाने के लिए पेज को लाइक, शेयर, फॉलो जरूर करें। धन्यवाद। आप अपना और अपनों का ख्याल रखें।